हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? मैं ठीक हूँ। आज हम एक नई टॉपिक के साथ डिस्कस करेंगे। करंटली हम PET flakes के बारे में डिस्कस कर करते आ रहे हैं ओल्ड वीडियोज़ में। PET flakes से ग्रेनुअल्स कैसे बनते हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। इससे पहले हमने डिस्कस किया है कि पेट जो बॉटल्स होते हैं, बॉटल्स, इनसे ग्रेनुअल्स कैसे बनते हैं, PET flakes to granules कैसे कन्वर्ट करते हैं, उसका प्रोसेस मैं अपडेट करूंगा। और फ्लेक्स से जो इसके PET flakes होती है, हमने आपको वीडियो में दिखाया था इससे पहले वाली, उससे PET flakes से ग्रेनुअल बनने में क्या-क्या प्रोसेस यूज होता है, कितने इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं, या मशीनरी जो होती है जर्मनी की कंपनी या फॉरेनर कंपनी जो भी है वही बना रही है। अभी भी अपने इंडिया में कोई ऐसी कंपनी नहीं है कि जो मशीनरी बना रही हो PET flakes से ग्रेनुअल की। ओके, तो आज हम इन सब टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। अब PET flakes में क्या-क्या टेस्टिंग होती है उसकी भी वीडियो हमने अपलोड कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है, आपको टेस्टिंग के बारे में नॉलेज लेना है कि PET flakes जो होते हैं, जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री यूज करती हैं, पीसी पेट सीट बनाने वाली कंपनी जो यूज करती हैं, ठीक है, तो इस टॉपिक में आपको अगर फ्लेक्स से रिलेटेड कोई भी टेस्टिंग्स, प्रोडक्शंस, मैन्युफैक्चरिंग, इन सबसे रिलेटेड कोई भी इंक्वायरी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। ओके, तो आज अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो please like, share and subscribe my channel and support me guys. Okay, thank you. तो सबसे पहले क्या होता है कि जो पेट है, बॉटल्स, PET bottles होते हैं, इनका फ्लेक्स बनते हैं। Flakes means in the sense of छोटे छोटे स्मॉल पीस में हो जाते हैं। उसकी वीडियो हमने एक डाला है PET flakes की, वो आप देख सकते हैं। ओके, तो PET flakes से फिर, फिर से ग्रेनुअल फॉर्म में, यानी बी टू बी, उसको बी टू बी लाइन बोलते हैं कि प्रोडक्ट से फिर से प्रोडक्ट बनाना, ठीक है। तो रब, तो फ्लेक्स से granules बनाने में क्या-क्या स्टेप होते हैं, क्या-क्या प्रोसीजर है जिससे कि ये जो फ्लेक्स होते हैं वो granules में हो जाते हैं। तो वो स्टेप आज हम आपको दिखाएंगे कि क्या-क्या स्टेप्स होता है बाई फ्लो चार्ट के अकॉर्डिंग। ओके, उससे हमें हेल्प मिलेगी कि जो फ्लेक्स से granules बनाते हैं उसमें क्या-क्या स्टेप्स यूज होते हैं, क्या-क्या प्रोसेस होते हैं, कितने टेम्परेचर पे यूज करते हैं, तो वो सारे प्रोसेस हम इस वीडियो में देखेंगे। ओके, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो please support. Okay okay friends, देखते हैं। ओके, तो सबसे पहले PET flakes जो होते हैं उनको जैम्बू बैग में ला के रखा जाता है। उसके बाद इसमें जो साइलो सिस्टम होता है फ्लेक्स को, उसमें फीड किया जाता है। ओके, तो ये तीन साइलो सिस्टम लगे हुए हैं फीडर यूनिट, इनसे एक हॉपर में फीड किया जाता है मटेरियल। उसके बाद में रिएक्टर लगे होते हैं। ओके, रिएक्टर क्या करते हैं, ये रोटेट होते रहते हैं।
एंड रिएक्टर का जो टेम्परेचर मेंटेन करते हैं हम 150 से 160 डिग्री सेल्सियस ओके रिएक्टर का मेन काम होता है to start and increase the reaction speed of the process. कोई भी प्रोसेस में अगर रिएक्टर यूज कर रहे हैं हम तो स्पीड बढ़ा देता है प्रोसेस की, ओके। तो रिएक्टर रोटेट करता है फ्लेक्स एंड मेंटेन जो इसमें टेम्परेचर मेंटेन करते हैं वन फिफ्टी से 160 डिग्री सेल्सियस तक, ओके। उसके बाद यहाँ से एक्सट्रूडर यूनिट लगी होती है जो कंपाउंडिंग का काम करती है। एक्सट्रूडर यूनिट के बारे में हमने सारे जो पाइप एक्सट्रूशन लाइन की प्रोसेस होती है, एक्सट्रूशन लाइन जो होता है वो कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस होता है। एक्सट्रूडर कहीं भी अगर आपको मिले तो वो प्रोसेस क्या होता है, कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस होता है। इसमें मटेरियल कॉन्टीन्यूअस फीड होता चला आएगा। कॉन्टीन्यूअस फीड मटेरियल जो होता है वो साइलो सिस्टम से ही होता है। क्यों? क्योंकि साइलो सिस्टम्स में क्या होता है कि मटेरियल सेंसर सिस्टम लगे होते हैं, अगर कम होता है तो अलार्म आ जाता है, सिग्नल आ जाता है, जिससे कि हमें पता चल जाता है कि मटेरियल कम है, ओके। तो इसमें कॉन्टीन्यूअस मटेरियल फ्लो होता है रिएक्टर में, रिएक्टर के थ्रू एक्सट्रूडर में आता है। अब एक्सट्रूडर का मेन फंक्शन क्या होता है, कंपाउंडिंग। यहाँ पे हेलिकल टाइप के स्क्रू होते हैं, हेलिकल हेलिकल थ्रेड बनी होती है, ओके। तो इसके थ्रू मटेरियल मेल्ट होते हैं, ठीक है। इसका जो टेम्परेचर होता है पेट का, जितने भी बॉटल्स आप देख रहे हो जो फ्लेक्स बन रहे हैं वो पेट मटेरियल के होते हैं। पेट का जो फुल फॉर्म होता है polyethylene terephthalate, PET, okay, PET के बने होते हैं। इसका जो फुल फॉर्म होता है पॉली इथाइलिन टेरेफ्थेलेट, ओके। तो इनका जो मेल्टिंग मेल्टिंग टेम्परेचर होता है या मेल्टिंग पॉइंट होता है टू फोर्टी डिग्री सेल्सियस होता है। बट टेम्परेचर यहाँ पे हम कितना मेंटेन करते हैं, टू सिक्सटी से टू सेवेंटी डिग्री सेल्सियस। जो मेल्टिंग टेम्परेचर होता है उससे प्रोसेसिंग टेम्परेचर हमेशा 20 से 30 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा होता है, तभी कोई मटेरियल प्रोसेस होता है। ओके फ्रेंड्स, आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पे एक्सट्रूडर सिस्टम लगा होता है जो कंपाउंडिंग का काम करती है। मटेरियल प्रॉपर कंपाउंड होगा, मिक्स होगा और नेक्स्ट स्टेप में जाएगा। यहाँ पे स्क्रीन लगी होती है, जो यहाँ पे डाई सिस्टम होती है, उसे लेयर बाय लेयर मटेरियल जाता है। उसके बाद में स्क्रीन चेंजर लगा होता है इसमें, जो स्क्रीन चेंज करते आ, मतलब फिल्टर साइज को डिफरेंट डिफरेंट फिल्टर साइज लगे होते हैं, जो यहाँ पे जिस फ्लेक्स की साइज यानी जिस ग्रेनुअल्स की साइज 40 माइक्रोन होगी, वो यहाँ से एक दो तीन चार पाँच चार फिल्टर लगे होते हैं जो स्क्रीन चेंजर के बाद होते हैं। यहाँ पे उसके बाद में कटर लगा होता है।
तो यहाँ से 40 माइक्रोन के जो होते हैं साइज फ्लेक्स के ग्रेनुअल्स में, तो यहाँ से कन्वर्ट होता है। उसके बाद कटर यूनिट लगी होती है। तो ये जो होता है ये ऐसे निकलते हैं, कॉन्टीन्यूअस कॉन्टीन्यूअस निकलते हैं, ठीक है, एक लेयर में। तो यहाँ पे इनकी कटर यूनिट लगी होती है जो कटिंग करती हैं, शार्प कटर यूनिट होती है, वो कट करते हैं। उसके बाद चिल्ड वाटर करते हैं। चिल्ड वाटर से यानी सडन कूलिंग, जो यहाँ पे मटेरियल आता है कटर में वो हीट होता है। ये मटेरियल जो आता है एक रोप फॉर्म में आता है, कॉन्टीन्यूअस आता है, ओके। जो भी कभी भी एक्सट्रूडर अगर काम कर रहा है तो मटेरियल जो आएगा वो कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस से आएगा, एक कॉन्टीन्यूअस वेज में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे कटर लगे होते हैं, कटर के बाद चिल्ड यूनिट, चाइल्ड यूनिट होती है जो चिल्लर यूनिट बोलते हैं। तो ये कोल्ड वाटर होता है, ओके, चिल्ड वाटर। तो कोल्ड वाटर में आता है मटेरियल। उसके बाद में कोल्ड वाटर का यहाँ फंक्शन क्या होता है कि sudden cooling of the material. Sudden cooling से क्या होता है, उसका क्रिस्टलाइजेशन इंक्रीज होता है। अब क्रिस्टलाइजेशन किस पे डिपेंड करता है, इंट्रिंसिक विस्कोसिटी। अगर इंट्रिंसिक विस्कोसिटी 640 से 680 है तो यहाँ पे क्या होता है कि हम क्रिस्टलाइजेशन जो टेम्परेचर होता है वो 105 टू 106 डिग्री सेल्सियस तक करते हैं, ओके। क्योंकि हर मशीन्स का हर प्रोसेस कभी-कभी अलग होता है। मैं जो कंपनी, ये मशीन जिस बेस्ड है वो इरेमा कंपनी की है, जर्मनी की कंपनी है जो बनाती है कि फ्लेक्स से ग्रेनुअल कैसे बनाएं, ओके। तो इनकी यहाँ पे जो हमारा मटेरियल प्राप्त होता है क्रिस्टलाइजेशन के बाद में वो 640 से 680 इंट्रिंसिक विस्कोसिटी के मटेरियल होते हैं जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को डायरेक्ट सेंड कर सकते हैं हम, ओके। यहाँ पे क्लासीफायर लगा हुआ है, वो क्या करते हैं, वाइब्रेट फाइन सेपरेट। यहाँ पे जो फाइंस होती है उनको क्लासीफायर, इंट्रिंसिक विस्कोसिटी क्या क्या है वो भी हम आइडेंटिफाई करते हैं। उसके बाद वाइब्रेटर लगे होते हैं, वाइब्रेटर यूनिट क्या करते हैं, फाइंस को सेपरेट करते हैं। हम यहाँ से भी डायरेक्ट पैक कर सकते हैं मटेरियल, यहाँ से भी डायरेक्ट पैक कर सकते हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के लिए, ओके। और अगर हमें ग्रेनुअल बना बनाना है, ग्रेनुअल बना के रखना है कभी, तो हम डायरेक्ट यहाँ से क्लासीफायर लगे होते हैं जो वाइब्रेट फाइन सेपरेट करते हैं। ये यूनिट लगी होती है, यहाँ से फिर हम मटेरियल को पैकिंग एरिया में, ओके। ये सारे प्रोसेस वर्क जो होते हैं यहाँ से यहाँ तक, ये सारे कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस होते हैं। इसमें मैन पावर की रिक्वायरमेंट बिल्कुल कम होती है, ना के बराबर। एक बार प्रोसेस अगर सेट हो गया, कॉन्टिन्यूस चल रहा है, तो ओनली ऑपरेटर और प्रोडक्शन हेड इसको मैनेज कर सकता है, ओके।
इतना आगे ऑटोमेटिक इंडस्ट्रीज हो रही हैं, ऑटोमेशन इतना इम्प्रूवमेंट हो रहा है कि मैन पावर की कहीं रिक्वायरमेंट ही नहीं हो रही है। ओके, तो यहाँ से होता है। अब देखते हैं इंट्रिंसिक विस्कोसिटी। हम एक एसएसपी होता है solid state polymer, intrinsic viscosity increase करने के लिए पेट की अगर इंट्रिंसिक विस्कोसिटी इंक्रीज करना है तो हम एसएसपी करते हैं। उसमें क्या होता है, इंट्रिंसिक विस्कोसिटी इंक्रीज हो जाती है, 700 से 840 रीच हो जाती, पहुंच जाती है। ओके ओके फ्रेंड्स, तो ये प्रोसेस आपको कैसा लगा? अगर इस प्रोसेस से रिलेटेड कोई भी इंक्वायरी है आपको तो आप हमें बता सकते हैं, क्योंकि ये सारी इंडस्ट्रीज में हम हमारे फ्रेंडशिप हैं, हमारे फ्रेंड्स हैं, प्रोडक्शन मैनेजर, प्लांट हेड। तो इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी इंक्वायरी करना है, पूछताछ, तो आप हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं और कमेंट कर सकते हैं। Okay okay friends.